हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है एपिक गेम स्टोर से horizon chase turbo कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे लॉन्च करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सी ड्राइव दिखाते हैं तो आपको क्या करना है, इसको चेंज कर लेना है। कभी भी कोई गेम आपको सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल नहीं करना है। इसका दो रीजन है। पहला कि मान लीजिए यदि आप बहुत सारा गेम सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल कर देंगे तो उससे क्या होगा, सी ड्राइव का डाटा फुल हो जाएगा। डाटा फुल होने के कारण आपका पीसी या लैपटॉप हैंग होना शुरू हो जाएगा। दूसरा कि मान लीजिए यदि आप बड़ी मुश्किल से बहुत सारा गेम डाउनलोड करते हैं, लेकिन होता क्या है, दो महीने बाद चार महीने बाद कभी भी आपका विंडो करप्ट हो जाता है तो आपको फिर से विंडो इंस्टॉल करना होगा। जब आप दोबारा विंडो इंस्टॉल करेंगे तो होगा क्या कि सी ड्राइव के अंदर जितना भी डाटा होगा सारा डिलीट हो जाएगा। इसके साथ ही सारा गेम का डाटा भी डिलीट हो जाएगा। आपको फिर से गेम डाउनलोड करना पड़ेगा। लेकिन यदि आप सी ड्राइव को छोड़ के बाकी कहीं और इंस्टॉल करते हैं तो होगा क्या, यदि आप विंडो फॉर्मेट भी करते हैं तो आपका सारा गेम का डाटा सेव रहेगा, आपको फिर से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। इसलिए आपको क्या करना है, हमेशा सी ड्राइव को छोड़ के बाकी जिस भी ड्राइव के अंदर ज्यादा स्पेस हो उस ड्राइव के अंदर आपको इंस्टॉल कर लेना है। यदि आपके केस में सी ड्राइव के अलावा कोई और ड्राइव नहीं होगा तो ही आपको सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। दूसरा ड्राइव सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिस पीसी दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सी ड्राइव को छोड़ के बाकी जिस भी ड्राइव के अंदर ज्यादा स्पेस हो उस ड्राइव के अंदर आपको इंस्टॉल कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ। मेरे केस में मैं आपको डी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप भी जिस भी ड्राइव के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उस ड्राइव के ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब या तो आप यहाँ पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं तो आप किसी फोल्डर के अंदर इंस्टॉल करेंगे वो ज्यादा अच्छा रहेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ। मेरे केस में मैं आपको इस फोल्डर के अंदर इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप भी जिस भी फोल्डर के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको इंस्टॉलेशन का पाथ दिख जाएगा। इसके बाद मान लीजिए यदि आपके केस में ये दोनों टिक मार्क नहीं है तो आपको क्या करना है, इन दोनों को टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और आपके केस में भी इस तरह से डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा।
ये टोटल 500 120 MB का फाइल है, तो आपको क्या करना है, इसको आराम से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद ये फाइल यहाँ से हट जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लाइब्रेरी दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं ये गेम हाईलाइट हो चुके हैं और आप इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे लॉन्च भी लिखा हुआ आ गया। इसका मतलब ये गेम इंस्टॉल हो चुका है। अब आप इस गेम को ओपन करके खेल सकते हैं। इस गेम को ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये गेम ओपन हो जाएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से ये गेम स्टार्ट हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये गेम स्टार्ट हो चुका है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको कीबोर्ड से कोई भी की आपको प्रेस कर देना है। प्रेस करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं आपको सिंगल प्लेयर खेलना है या मल्टीप्लेयर खेलना है, इसके हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। ये विंडो ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको चार प्लेयर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ही आप मल्टीप्लेयर खेल सकते हैं। चलिए मैं अभी यहाँ पे एस्केप की दबा के बैक आ जाता हूँ। अभी मैं आपको सिंगल प्लेयर खेल के दिखा देता हूँ। सिंगल प्लेयर के लिए यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको कीबोर्ड से स्पेस बार प्रेस कर देना है। प्रेस करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यदि आप इसके अंदर कोई सेटिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा जनरल। जनरल में आपको यहाँ पे लैंग्वेज चेंज करने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे यूनिट दिख जाएगा, यहाँ पे ऑन ऑफ करने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी चेंजेस करना चाहते हैं यहाँ पे आप कर लीजिएगा। इसके बाद आता है कंट्रोलर। कंट्रोलर के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से दिख जाएगा। जो भी आपका कंट्रोलर होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जो भी चेंजेस करना चाहते हैं यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, या नहीं तो आप देख सकते हैं कौन सा की से क्या काम करेगा, अभी क्या डिफॉल्ट सेट है, यहाँ पे आपको सारा दिख जाएगा। उसके बाद एस्केप की दबा के आपको बैक आ जाना है। इसके बाद आता है साउंड सेटिंग। यदि आपको साउंड का सेटिंग करना है तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से म्यूजिक वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हैं, यहाँ से आप साउंड वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी चेंजेस करना चाहते हैं यहाँ पे आप कर लीजिएगा। उसके बाद आता है ग्राफिक्स। ग्राफिक्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको रिजोल्यूशन चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप रिजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। फुल स्क्रीन ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। वी सिंक ऑन ऑफ करना है यहाँ से कर सकते हैं। आप अपने हार्डवेयर के हिसाब से जो भी चेंजेस करना चाहते हैं यहाँ पे आप कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, एस्केप की दबा के बैक आ जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्विट के लिए मिलेगा। यदि आप गेम को क्विट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप गेम क्विट कर सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपको गेम स्टार्ट करने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा खेलना है। चलिए मैं पहले वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, स्पेस बार प्रेस कर देना है। स्पेस बार प्रेस करने के बाद ये विंडो आ जाएगा। इसको कंफर्म करने के लिए फिर से स्पेस बार आपको प्रेस कर देना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है आपको कौन सा गेम खेलना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा, यहाँ पे आपको फिर से स्पेस बार प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। यहाँ पे जो भी आप मॉडिफाई करना चाहते हैं यहाँ से आप मॉडिफाई कर सकते हैं, या नहीं तो आप जो नेक्स्ट देखना चाहते हैं यहाँ से आप नेक्स्ट देख सकते हैं। आपको कौन सा लेना है आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कौन सा चाहिए। उसके बाद आपको स्पेस बार दबा के इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इस तरह से ये गेम स्टार्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ से इस गेम को खेल सकते हैं। इस तरह से इस गेम को खेल लीजिएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये गेम स्टार्ट हो चुका है। अब आप इस गेम को खेल सकते हैं। इस तरह से आप इस गेम को खेल लीजिएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.